पाकिस्तान समें जुमुकिशीर हिस्कात करनवालें लूकन हिस होसला अब जई मोजूद मर्केजी सरकार्स पेजे हमसाई मुलकस निश्च सबक हैसल करून महभूबा मुप्ती वादी इंगन मुक्तली बलाकनमस जंगली जानवर निश्च बाला दिस्ती कलमपूर वर्मलिसमस म्यववागन तपसलस नुकसान कोपोरिसमस एकिस मौसूम बचस सान जिना पर जंगली जानवर सिंच सम्लसमस जखनी माकब विजली मस काम करन वालो डेल वेज मुलाइज मुलाइज मुतर कुस्त नुकस मस एफजाज माकमस खलाब नारबजी इंसाब फराम करने मुझारी नुमा पसलावने को नाजरीन को श्र खबर नामे है तुजब साहिल अमीन तुह जिस खदमत सम्स हजरत पेश खबर नहों तफसील जो मुकसीर मस एते का यहन जाएन पेट टूल पलाजा कईम करन पत सिरसी त आवई में हलकों तरप नाराजगी हुंद इजार करन चो यवान तैच जो जोईम सोबस मस लूकन हीजा आत नाराजगी मस मजीद इजाप उशन यवान जोईम सामभी किस सरूर टूल पलाजा पेट युवा राजबूत सबा तरप जम पेट मारिच करियत आएते एहजजी धरन इसके पड़ शुरू करना आओ यह दोरान के मंग करांच जी तूल पलाजा गचे हटावनी जोईम जोईम लूकन रहात वाएते हैं जोई जोईम कश्यीरीन लजी मनोज सिनान चाहिम हवाल गड़ा बयान दितमुच यह मामल शो नैश्नल हैवे अथार्किया आप इंडियास तुल में आमुट अनकरी भी एम हवाल का हत्मी फसले निन ताहम यह मोई लूको तरफ वन आमुच जोईम कश्मीर इंतजामयात मर करना आमिज जे तिमन्यी रहत वातनावने ताहम चितित फसले निन इवान यह से जेम सोबिक लुक सडकन पट यहनस मजबूर चसब इदमें करना जे ऐ हैक से आम जेला सामपा के स्रोट टोल प्लाजा में मौझूद आपको बिता दे कि स्रोट टोल प्लाजा को यहां से हटाया जाए क्योंकि सडके नहीं है तो किस बात का टोल वसूला जा रहा है फसिल्टीज नहीं है किस बात का टोल वसूला जा रहा जिससे आम जंता काफे दा परेशान है और इसलिए जंता के हित को आगे लेकर चली है यूवार आत्पूच सबा जिनों ने एक संगर्ष शुरू किया है अब ये संगर्ष कहां तक पहुंचता है ये देखना होगा लेकिन फिलाल आपको बता दे कि जो पिछले दिनों में परदशन किया गया तोल प्लाजा में पहुंचकर परशासन ने आश्वासन दिये कुछ नहीं हाथ लगा बे नतीजा मीटिंग रही और उसके बाद अल्टिमिटम दिया गया कि सोंबार 21 अगस तक 12 बज़ तक अगर तोल को नहीं अटाया गया तो यहाँ पर यूवार आत्पूच सबा नहीं बन पा रही है और इसलिए यूवार आजपूच सबा ने भी आप जो विरोत को और करते हैं यहाँ पर डेरा जमा दिया है यहाँ पर बिस्तर लगा दिये गए हैं टेंड भी लग जाएगा अब खाना भी यहीं पर बनेगा जब तक तोल यहां से नहीं अटाया जाता तो सीधे तोर पर आपको बता दें नो रोड नो टोल यह नारा यूवा राच्पूच सबाने दे दिया है अब इंतगर किया जारा तो प्रशासिन की दरफ़ से कि कब आखिर अटर आता है तोल को हटाने का यह देखना होगा लेकिन फिलाल आपको बता दें कि तोल पोस्ट कर रही है तुल हटाने का और जब अदिया होगा यहां से जाएंगे लेकिन अर्ट की माने कि आनने वाले क्या कुछ हालात बया करते हैं लेकिन है कि यहां पर डटी हुई है तमाम उनके समर्थक यहां पर डटे हुए है और इंतजार कर रहे हैं तोल हटने के और का और परशासन भी कोशिच कर रहे हैं कि इनको यहां से हटाया जाए लेकिन यह नहीं हटेंगे बरी जानकारी सोटोल प्लाजा को लेकर यहां टोल का विरोध बदस्त पूर जारी है और तभी यह लोग अटेंगे जब तोल यहां से हटाया जाएगा जो कि इल्लेगल जजिया करार पहले ही दे दिया गया तो फिर तोल क्यों काटा जा रहा है यह जंता सवाल पूछती है फिलाल के लिए करमन गुर्दास के साथ रिशी गजुलिया गुरिस्त पीडिवी सद्र महबबा मुफ्तिचास नकरसमस प्रेस कांफरंस दोरान जराई इबला किन सवालन हिन जवाब दिवान वनमर्जे मौजूद मर्कजी सरकार उस पैसे पाकिस्तान उसकुन वुचुन जे तिमकृत चे तिमन लूकन एजद दिवान यमजन पाकिस्तान उसमस जमकृषिर हैंज काच करांत मौजूद मर्कजी सरकार तरप क्या जमकृषिर ही देन तिमन लूकन सविद करने यवान यमजन मुलक किस अईनस ताहत कईया ही फिर हलफ तुलित जमकृषिर में सरकार ते बनो जो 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 ग्रेजिंग लेंड है जो गास चराए है जह हमारे जो लेके लोग थे अपने बेड़ बकरियां ले जाते थे चराने के लिए अब वोग नहीं जा सकते हैं यह लेके लोग कह रहे हैं जिसको राजी राहुल गांदी जो है उसको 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 एक्स्परस कर रहे हैं इस अबर राहुल गांदी एसने एक वन ने रैदो थे जो सणे को ए बन डालात नहीं कर रहे हैं is she? No. Her husband Yacine Malik has been convicted. When you know a terror convict like Sadvi Pragiya goes around advocating openly to sharpen your knives to kill so and so. Even the prime minister at one point of time said when Sadvi Pragiya we used very abusive language about Gandhi ji he said to my heart is not going to forgive her but she is roaming outside you know like anybody sadhvi pragiya joe michail malik hai wo toh ko i mn hier sadhvi pragiya kira hamujerini ayasin malik ki tera usko kisi deshadosgarh ilzam may muslim ni thara yae or ya pakistan this is something internal matter of pakistan And I think the BGP government should learn a lesson from them because Pakistan is trying to reward and honor those people who they think have been pleading their cause in Jain के. What about the people like Sheikh Saab? Sheikh Saab, जैसे लोग जनोंने जमू कश्मीर एक मुसलिम मजॉर्टी स्टेट को हिंदुस्तान के साथ मिलाया, अगेला महराजा तो नहीं कर सकते थे ऐसा. What about that? What has BGP done to him? Instead of awarding him, honoring him, जहां भी उनका नाम है, उसको नाम को मिटा रहे हैं? मुफ्ती साथ, जनोंने जिन्देगी बार, who fought to win the hearts and minds of people of Jain के, so that Jammu कश्मीर के लोग और मुल्क के लोग नजदीक आते. When they found nothing against him, then they went to his mazoolium and you know, उसमें audit किया कि उनका मगवरा बनाया मुफ्ती साथ का, यह बताओ, यह पैसा कहां से आया है? So I think BJP needs to learn a lesson from Pakistani government. They are awarding, rewarding, honoring those people who they think have been pleading their case in Jain के. Contrary to that, BJP is dishonoring, disrespecting the very same people, the very same Sheikh Saab, who was in the forefront of accession of Jawa and Kashmir to the rest of the country. मुफ्ती साथ, who fought for the idea of India throughout his life. So this to me, I think it's a great thing to do with this, शर्मनाग बात नहीं हो सकती है. Shame on BJP for doing what they have done to shake Saab's name. It's not only about, you know, यह एक हाली जो है, फाहद शाह जिसको बिजारे को दो साल हो जाएंगे, अब जेल में उसकी या कश्मीरिवाला की बात नहीं है. यह जितने भी प्रस के पेपल हैं, जितने भी यहां हमारे आउटलेट्स हैं प्रस के, उनके एड़िजमेंट्स बंद हैं, उनको मकानों से बाहर निकाला जा रहा है. यहां सिर्फ एक जो मीडिया एडवाइजर है, गवर्नर साब का, who is a private person, उसकी क्या authority है, सारा वो जो किसको एड़ देना है, किसको नहीं देना है, अकबार में किसकी खबर छपनी चाहिए, किसकी खबर नहीं चाहिए, या तो वो करता है, या तो वो था जो गेडर कश्वीर में इनका बंदा था, जिसके खलाब 25 F.I.R. हैं, तो ये तो बड़ी बड़ी कानुस्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट की बात कर रहे हैं, कोई मीडिया एडवाइजर है वो ही सारे फैसली करता है तो यह कैसे सरनगर के इसके आई सीसी असमाज यह ते इसकी पैटे त्रें दोन ताम जहरी रोजन वैलिस कोमी साथ हुए किस प्रोग्रामज दास तुलना आउ तच्छो तक्रीब मस मौझूद आवई मिन वहिंदो तर इसी मेमरो तो बीडी सी मेमरो तरफ वन आवसे पंचायती राज सिस्टम मजबूत बनावनस्मेंच यह प्रोग्राम अख अहम रोल अदा कराई मैं बलाक बनी डिस्टिक कठवा जमू और किश्मीर से आया हूँ देखे जी राष्टी सतर पर बर्क साथ था और इसमें बहुत सी चीजें जो हैं जो जमू किश्मीर के अंदरा भी नाएं तरीके से हो रही हैं और वो जो और राजियों में काम चल रहे हैं जैसे पंचायत कि राज इंस्टियूशन को लाया यहां पर और उनके तरीके से यहां पर लोगों को अवेयर किया और यहां की जमू किश्मीर के जितने भी यहां प्रतिनीदी आया थे बीडी सी डीडी सी सरपंचल पंचल और सब को वह अपने बाहर के राजियम से लाए हुए जो अपने वीडियो के माधियम से कुछ ऐसे प्लैन की माधियम से उनने समझाया कि ऐसे ऐसे पैंचेती राज को आगे बढ़ाएं और यह हमारी तो आभी जमू कुश्मीर की स्टार्टिंग है तो हम चाहते हैं कि आने वाले टाइम बे हम कोशिश करेंगे और को का अमीद करते हैं कि की बारी ऊचरियमारी मेघnhाटी राज इन्सिट्येशन बाले यह यह से जमू कुश्मीर के राज यह तो बिल्कुल के रह बात है यहान पर जो मारे जमू कुश्मीर के इंदर काूं मैं बताउं गया तो यह तेना भी है ध्री टाइड आइर सेस्टम का पस में अताल मेल को तिनए आई तक हुआ है, क्योंकि यहां जो सर्पनचे जो सोचता है, कि मैं अपनी तर्फ से पंचाःत के अंदर काम कर रहा हूं, वो ही हो रहे हैं, बलाक डिवल्मेंट कर से जो बीडिसी चेर्मेन हो सोचते हैं, के हम काम कर रहे हैं और डिस्टिक्ट डॉल्मेंट कॉंसल का जो तीसरा टायर बनाया इन्हों इलागले के टायर बनाएं वह एक का भी कॉडिनेशन सेहम नहीं हुआ और अपने-अपने कॉडिनेशन पर काम हो रहे हैं इससे भी हमारा जमू कुश्मीर को थोड़ी बैक बहु अच्छी शुरूआता है और हमें एक्सपोजर टूर करवाते हैं बाहर हम देखते हैं और इधर बर्षाप लगी बहुत कुछ सीखने को मुलेगा और बहुत अच्छी शुरूआता है ऐसा रहेगा हमारा क्या हुए कि फर्स टाइम पंचैतों का मानलों की पंचैती राय का जन्मय अभी हुए है तो फर्स टाइम है आगे चलकर बहुत अच्छा हो जाएगा बहुत अच्छा चलेगा बहुत ही अच्छा स्टाप अलजी सावने इठाय है और एक गोर्मेंट आफ इंडिया देखिए आज श्री नगर जो है इसके सिसी में नेशनल पंचाइद वर्क सेट यूनियन मिनिस्टर जो है वो जहां पर आये थे और अलजी सहब जो है वो जहां पर थे जहां शुरूआत की गई और बड़ी अच्छी शुरूआत हुई पॉजटीव शुरूआत हुई और जे गुर्मेंट आफ इंडिया का पॉजटीव इनिशेटिव है कि जमू सी सरपैंच हजरात और बाहर की रियास्तों से यूनिन टेरिटरी से भी जहां पर लोग जो है अलेक्टर रिप्रेजनेटिव जो है पंचाइटी राज इंसीचूशन से जो वावास्ता है वो भी जहां पर आए हैं और बड़े खुशनमा महोल में जो है आप देख रहे हैं ज इस आलमी दोस्त पर तक्रीब उनसांस करना आमुट यात्मस माकम क्यों जुम्दारों तोली में देऊ अहदारों बजर्ग लुकों तो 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 आप मोक्स पेट ये ते बजर्गन हींदन हुकूकन ते समाज इसमें 30 अहमेत सवाल कथ अंडल दिनाओ ते जो जु माशाल 남sholay हम बुज्रगों के साय तले रहकर उणकी रैनमाई शे हमारा मुष्किबल हमरे बच्चों का मुस्टिबल जो है वह आगे चलता है बुज्रगों का अगर हम पे हाथ तो फिनकी रैनमाई हो उनकी हमें गाइड लाइन हो तह हम अच्छे इनसान बन सकते हैं और आज यहां पर हाइर्स केंट्री सावजिया में जो प्रोग्राम रखा गया है इसमें मुझे बहुत एक एहम चीज जो है हमारे ताशील अफसर शोशल वेलफेर आजम साब ने बुजर्गों के जो खुक है जाती जो खुक है उसके बारे में जो उन्होंने यहां पर बाते की तो उस पर जो है आज तक ये लोग जो है उससे लापता थे कि हमारे हुकूग क्या है हमारी जो है छे साथ पंचाइदों के लोग आए हैं जो आज वाइर्नस हो गया बुजर्ग आज जो सीने सिटेंजें यहां पर हमारे ताशील मंडी में अपने सावजियां हाइर स्कूल स्कूल के अंदर मना जा रहा है इसकी यही गदोगायता है कि जो हमारे बज़र्ग हैं वो समाज से आपने आपको पिछला हुआ महसूस ना करें बलके वो यह समझें कि समाज सारा हमारे साथ है जिस तरह आज इनके लिए मुख्तालिव खाने का चाए का और बागी जितने नाजरीन को शर्खबर नाम चुजरी एतनी मौक तिजारती वक्फ